Hey guys, phrasal verbs की सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है और आज हम इसके Day38 पर पहुंच चुके हैं। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले समझ लेते हैं कि आखिर phrasal verbs हैं क्या और इन्हें हम क्यों पढ़ें। देखिए, जब किसी वर्ब के साथ कोई प्रपोजिशन या फिर कोई एडवर्ब जुड़कर आ जाता है तो फ्रेजल वर्ब बन जाता है। एक एग्जाम्पल से समझते हैं। एक वर्ब है गिव। गिव का मीनिंग होता है देना और जैसे ही उसके साथ कोई प्रपोजिशन जुड़ता है अप, तो मीनिंग चेंज हो जाता है। तो अब मीनिंग आएगा कोशिश करना छोड़ देना या त्याग देना। तो आप देख सकते हैं कि phrasal verbs पढ़ना क्यों ज़रूरी है। आज जिस वर्ब की हम बात करेंगे वो है TRY. TRY का मीनिंग होता है प्रयास करना, कोशिश करना। सेकेंड और थर्ड फॉर्म की बात करें तो बिल्कुल सेम है, ट्राइड एंड ट्राइड। अब जैसे ये वर्ब है TRY, TRY में जैसे ही कोई प्रपोजिशन या एडवर्ब जुड़ेगा तो ये फ्रेजल वर्ब बन जाएगा। सेम इसी की तरह एक और वर्ब हम लेंगे TWIST, जिसका मीनिंग होता है मरोड़ना या घुमाना। इसकी बात करें सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म की तो वो भी ट्विस्टेड और ट्विस्टेड, यानी हम कह सकते हैं ये रेगुलर वर्ब्स हैं, जिनमें ईडी जुड़ जाता है वो रेगुलर वर्ब्स होती हैं। चलिए इनसे रिलेटेड phrasal verbs स्टार्ट करते हैं। तो नंबर वन पर है TRY on. TRY on का मीनिंग होता है to put on an item of clothing to see if it fits और सूट्स वन। कोई भी चीज़ पहनकर देखना, चाहे शूज़ हो, चाहे एक्सेसरीज हो या कोई ड्रेस हो, जिसे आप पहन के देख रहे हैं वहाँ TRY on यूज़ करेंगे। सेंटेंस देखिए, what a lovely dress, why don't you try it on. कितनी प्यारी ड्रेस है, तुम इसे पहन के क्यों नहीं देखते। Why don't you try it on. Next, she tried on a couple of dresses but they were too expensive. उसने कुछ ड्रेसेस पहनकर देखी, TRY on मतलब पहनकर देखी, लेकिन वे बहुत महंगी थी। Try the shoes on before you buy them. खरीदने से पहले जूते पहनकर देख लेना। कोई भी चीज़ हम पहनकर क्यों देखते हैं? जिससे हमें पता लगे कि वो हमें सूट कर रहा है या नहीं, या उसका साइज़ फिट है, ये चेक करने के लिए। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, I tried on a fur coat but it was much too heavy. मैंने फर कोट पहनकर देखा लेकिन यह बहुत भारी था। तो इस तरह से कुछ भी पहन के चेक करने के लिए TRY on. अब now moving to the next phrasal verb try out. Same meaning है, ये भी TRY करने का ही सेंस देता है, किसी चीज़ को टेस्ट करना यानी इस्तेमाल करके देखना, लेकिन यहाँ पर आप पहन कर नहीं देखेंगे, उस चीज़ को यूज़ करके पता लगाएंगे। पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। एग्जाम्पल लेते हैं, he got to try out all the new software. उसे सभी नए सॉफ्टवेयर को आजमाना था, उन्हें यूज़ करके देखना था, टेस्ट करना था, ये ठीक है या नहीं। Next, He wants to try out his jokes on teenagers. वह अपने जोक्स टीन एजर पर आजमाना चाहता था, अपने जोक्स का टेस्ट करना चाहता था टीन एजर पर कि मेरे जोक्स काम कर रहे हैं या नहीं। Next, do you want to try out my new skateboard? क्या तुम मेरा नया स्केट बोर्ड इस्तेमाल करके देखना चाहते हो, यूज़ करके देखना चाहते हो? Do you want to try out? Now moving to the next phrasal verb, try back. इसका मीनिंग देखिए, try again in the context of visits and phone calls. फिर जाना या दोबारा जाना या दोबारा करना। कहीं आप किसी व्यक्ति से मिलने गए, वो आपको व्यक्ति नहीं मिला तो आप दोबारा जाएंगे, या आपका काम नहीं हुआ तो आप दोबारा जाएंगे, किसी ने फ़ोन नहीं उठाया तो आप दोबारा फ़ोन करेंगे। सेंटेंस देखिए, the computer lab is full, you can try back in an hour. Computer lab भरी हुई है, आप एक घंटे में दोबारा कर सकते हैं, यानी कि दोबारा आ सकते हैं, you can try back. Next, the registration system is down, you will have to try back later. पंजीकरण सिस्टम डाउन है, आपको बाद में फिर से प्रयास करना होगा, you will have to try back later. She didn't receive my call, I will try back in a few minutes. उसने मेरा कॉल रिसीव नहीं किया, मैं थोड़ी देर बाद कोशिश करूंगा, यानी दोबारा कॉल करूंगा। I will try back in a few minutes. Now moving to the next phrasal verb, try one's hand at. To try doing something for the first time, यानी पहली बार कुछ करके देखना, पहली बार किसी चीज़ को आजमाना। चलिए सेंटेंसेस लेते हैं। He decided to try his hand at chess. उसने चेस में हाथ आजमाने का सोचा। तो इस तरीके से सेंटेंस में यूज़ करना है। एक दो एग्जाम्पल और लेते हैं ताकि मीनिंग और क्लियर हो जाए। Next, he wanted to try his hand at acting. वह अभिनय में अपना हाथ आजमाना चाहता था, यानी एक्टिंग में अपना हाथ आजमाना चाहता था। क्लियर है? चलिए लेते हैं दूसरा example. Shall we try our hand at scuba diving? क्या हम स्कूबा डाइविंग में अपना हाथ आजमाएं? क्या हम ये कोशिश करके देखें? क्लियर? चलिए एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। I have always wanted to try my hand at writing a book. मैं हमेशा से किताब लिखने में हाथ आजमाना चाहता था। I hope meaning समझ आया होगा। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्या है। अब नेक्स्ट वर्ब है TWIST और इससे रिलेटेड phrasal verb है twist off. अब twist off का मीनिंग क्या होता है? TWIST माने किसी चीज़ को मरोड़ना, घुमाना, turn something to remove. Off का मतलब हमेशा अलग करने के सेंस में आता है, यानी कि घुमाकर किसी चीज़ को अलग करना, घुमाकर खोलना या हटाना। सेंटेंस देखिए, twist off the cap of the bottle. बोतल के ढक्कन को खोल दें। जब आप घुमाकर खोल रहे हैं तो वहाँ पर twist off यूज़ कर सकते हैं। चलिए ऐसा ही एक एग्जाम्पल और लेते हैं। I can't twist the lid off. मैं ढक्कन नहीं खोल सकता।
नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, Could you twist the bulb off and change it? क्या बल्ब निकाल देंगे और इसे बदल देंगे? क्योंकि बल्ब निकालने के लिए भी हम उसे घुमाकर निकालते हैं, TWIST करते हैं, और अलग किया इसलिए ऑफ लग गया। TWIST the bulb off यानी कि बल्ब निकालना या हटाना। Let's take another example. The door knob twisted off in my hand when I try to open the door. जब मैंने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की तो दरवाजे की कुंडी अलग होकर मेरे हाथ में आ गई। The door knob twisted off. Now moving to the next phrasal verb, twist up. Twist up का मीनिंग क्या होता है? टू टेंगल और not something, किसी चीज़ को उलझा देना, गांठ लगा देना। एक और मीनिंग इसका समझिए, जब यही उलझन आपके दिमाग में हो जाए, यानी कि आप डिस्टर्ब हो जाएंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे, तो वो वाली सिचुएशन भी TWIST up होती है। अब एक एक करके सेंटेंस देखते हैं। My hair is twisted up, मेरे बाल उलझ गए हैं। ट्विस्टेड अप, मेरे बाल उलझ गए हैं। देखिए हेयर को हमेशा सिंगुलर नाउन की तरह माना जाता है, इसको कभी भी प्लूरल नहीं माना जाता, तो इसलिए वह भी सिंगुलर ही लगी है। Next, I accidentally twisted up the headphone wires. मैंने गलती से हेडफोन के तारों को उलझा दिया, ट्विस्टेड अप कर दिया, उनको उलझा दिया। Next, cables behind the TV get twisted up always. TV के पीछे के केबल हमेशा उलझ जाते हैं, वो जो वायर हैं टीवी के पीछे हमेशा TWIST up हो जाते हैं। यही उलझन आपके दिमाग में हो किसी बात को लेकर तो दूसरा मीनिंग आ जाएगा। सेंटेंस देखिए, I am twisted up, मैं उलझन में हूँ या मैं परेशान हूँ, मैं कंफ्यूज्ड हूँ। He always gets twisted up, यानी वो हमेशा कंफ्यूज हो जाता है, वो हमेशा परेशान हो जाता है, वो हमेशा डिस्टर्ब हो जाता है। इन सभी सेंस में ट्विस्टेड अप आप यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट phrasal verb क्या है, TWIST around. इसका मीनिंग होता है टू डिस्टॉर्ट और change the meaning of something, शब्दों को तोड़ मरोड़ कर कहना, सीधी सीधी बात ना बताना बल्कि किसी की बात में मिर्च मसाले लगाकर बताना। I don't mean that, stop twisting my words around. मेरा यह मतलब नहीं है, मेरी बातों को तोड़ मरोड़ कर बोलना बंद करो। Stop twisting my words around. Twist around यानी तोड़ मरोड़ कर बोलना। Next, the politician twisted the facts around to suit his agenda. राजनेता ने अपने एजेंडे के अनुरूप तथ्यों को यानी फैक्ट्स को तोड़ मरोड़ कर पेश किया। Twisted the facts around. आगे देखिए, opposition parties always twist around each other's speeches. विपक्षी पार्टियां हमेशा एक दूसरे के भाषणों को तोड़ मरोड़ कर पेश करती हैं, TWIST around करती हैं। सभी हम देखते हैं तो यहाँ पर TWIST around बिल्कुल फिट बैठता है। चलिए अब देखते हैं TWIST से रिलेटेड एक idiom, Twist someone around your little finger, या हम कह सकते हैं wrap someone around your little finger. Hindi में समझें तो कहें उंगलियों पर नचाना। जब आप किसी को उंगलियों पर नचाते हैं तो आप कह सकते हैं wrap someone around your little finger. Let's take some examples. She could wrap her husband around her little finger. वह अपने पति को अपनी उंगलियों पर नचा सकती है। तो रैप समवन या फिर TWIST समवन, दोनों में से कोई भी एक वर्ब लगाएंगे। क्लियर? चलिए देखते हैं next example. Harry is spoiled, he twists his parents around his little finger. Harry बिगड़ा हुआ है, हैरी इज स्पॉइल्ड, वह बिगड़ा हुआ बच्चा है, वह अपने माता पिता को अपनी उंगलियों पर नचाता है। दूसरा सेंटेंस देखिए, she can twist the justice system around her little finger. वह न्याय प्रणाली को यानी जस्टिस सिस्टम को अपनी उंगली पर नचा सकती है। She can twist the justice system around her little finger. तो ये है आज की वीडियो TRY और TWIST के कुछ फ्रेजल वर्ब के साथ। I hope आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।